नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे नाखूनों में हो रहे बदलाव को नज़रअंदाज ना करें, इनमें भी होते हैं रोग। दोस्तों, नाखून सिर्फ़ हाथ पैर की खूबसूरती नहीं बढ़ाते, बल्कि स्वास्थ्य में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नाखूनों में होने वाले बदलाव स्वास्थ्य संबंधी संकेत देते हैं, लेकिन ये नाखून खुद भी रोगग्रस्त हो सकते हैं। अगर नाखून को बीमारी ने जकड़ लिया है तो यह विकृत नज़र आ सकते हैं, संक्रमित हो सकते हैं, कुछ मामलों में दर्द या गंध भी पैदा करते हैं। यह जानकर हैरानी हो सकती है कि नाखूनों को भी रोग घेर सकते हैं, जिनमें फंगल या बैक्टीरिया, ट्यूमर आदि शामिल है। प्यारे दोस्तों, डॉक्टरों के अनुसार नाखून क्वक एक सामान्य स्थिति है जो हाथ या पैर के नाखूनों की नोक के नीचे सफ़ेद या पीले रंग के स्पॉट के रूप में शुरू होती है। यह फंगल इन्फेक्शन के कारण होता है। नाखूनों के रोग में सबसे आम है फंगल इन्फेक्शन यानी ओनिकोमाइकोसिस। फंगल इन्फेक्शन तब होता है जब व्यक्ति को मधुमेह हो, कमज़ोर प्रतिरक्षा प्रणाली हो, अट्ठावन साल या उससे ज़्यादा के हो या आर्टिफिशियल नेल्स पहने हो। प्यारे दोस्तों, अध्ययन के अनुसार नाखूनों में भूरे या काले धब्बे दिखे तो इन्हें नज़रअंदाज ना करें। साधारण से दिखने वाले नाखूनों में जो निशान है, एक प्रकार के कैंसर पेलोनोमा के कारण हो सकते हैं। भूरे काले धब्बे बढ़ते जा रहे हो या त्वचा का रंग नाखूनों के इर्द गिर्द बदल रहा हो तो दिक्कत हो सकती है। नाखूनों में पीले रंग का पस भर रहा है तो यह परेशानी का कारण बन सकता है। कई बार नाखून थोड़ा ऊपर उठने लगता है या फंगल इन्फेक्शन, सोरायसिस किसी चीज़ से नाखून के नीचे चोट के कारण हो सकता है। ऐसी स्थिति में डर्मेटोलॉजिस्ट से संपर्क करना चाहिए। नाखून के चारों ओर सूजन हो या लालिमा नज़र आए तो यह भी इन्फेक्शन की निशानी है। इसका एंटीबायोटिक दवाओं के साथ इलाज किया जाता है। कई बार नाखूनों में डेंट नज़र आने लगता है। अगर नाखूनों में गड्ढे दिखे तो इसका कारण जानिए। यह psoriasis, atopic dermatitis, alopecia areata के कारण हो सकते हैं। इसे डायग्नोस करने के लिए विशेषज्ञ की मदद ज़रूरी है। नाखूनों में पीलापन भी एक आम बीमारी है, लेकिन इसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। बिना नेल पॉलिश के प्रभाव के ऐसा आपके शरीर में दिखाई दे रहा है तो शरीर के अंदर कुछ होने के संकेत है। ये फेफड़ों की कमी की ओर इशारा करते हैं। अगर पतले नाखून है और नीचे की ओर झुकते हैं तो आयरन की कमी साफ़ पता चलती है। ऐसी स्थिति में नाखून चम्मच की तरह दिखते हैं। उचित पोषण की कमी पेट या हाथों के साथ स्वास्थ्य समस्या झलकती है। घुमावदार नाखून कई बार दिखाई नहीं देता। वक्रता इतनी धीरे से शुरू होती है कि लोगों को इनका अनुमान नहीं रहता, लेकिन धीरे धीरे नाखून नीचे झुकते जाते हैं और उंगलियों में सूजन होने लगती है। घुमावदार नाखून फेफड़े, हार्ट, लीवर, पेट या आंत की बीमारी के बारे में जानकारी देते हैं। इन लक्षणों को देखकर रोग का इलाज किया जाता है। नाखूनों से जुड़े इन रोगों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन खत्म करने के लिए क्रीम, जेल या मलहम इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन जहां मामला गंभीर हो वहां डॉक्टर से चर्चा के बाद सही इलाज की जरूरत है। लेजर नेल थेरेपी उंगली के फंगल इन्फेक्शन का इलाज करती है। इसमें उच्च शक्ति वाली बीम का इस्तेमाल होता है। इसके जरिए उस फंगस को ख़त्म करते हैं जो किसी नाखून या टिश्यू को क्षति पहुंचा रहे हैं और इन्फेक्शन कर रहे हैं।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।